स्वागत है आप सभी का नए एक वीडियो लेक्चर में। आंध्र प्रदेश सर्कल का पोस्टमैन मेल गार्ड का 2020 का क्वेश्चन पेपर हम करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। 2020 और 2021 के लगभग मिला के आपके 40 के करीब क्वेश्चन पेपर्स हम करने वाले हैं। तो ये सभी क्वेश्चन पेपर्स आपको बिल्कुल अच्छे से कर लेने हैं। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन अभी देखना, इतना बड़ा सिलेबस नहीं है कि आप 40 क्वेश्चन पेपर करके जाएँ और फिर भी कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसा आ जाए जो आपको नहीं आता होगा या करके जाते हैं तो बिल्कुल यही सारे क्वेश्चन आपको फिर से रिपीट देखने को मिल जाएंगे। तो आप ज़रूर इनको अच्छे से कर लीजिए। और बाकी बच जाता है इसमें मैथ वाला पोर्शन, ठीक है, क्योंकि जीके और आपका डिपार्टमेंट का हम कर लेंगे। मैथ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर कर सकते हैं। और रीजनिंग वाला तो अभी डिलीट हो गया है, ठीक है, वो आपके आएगा नहीं सिलेबस में, तो उसको हम छोड़ देंगे, उसको हम नहीं करेंगे। तो पीडीएफ में सिर्फ आपका क्या रहेगा, डिपार्टमेंट रहेगा, जीके और मैथ रहेगा। तो इस तरह से बाकी आपको यहाँ पे रेगुलर क्लासेस भी मिल जाएंगी। आप जुड़ना चाहते हैं मैसेज कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे, वहाँ पर जुड़कर आप इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स भी ले सकते हैं, जिसमें आपको मैथ के पीडीएफ में सोल्यूशन भी मिल जाएंगे। और साथ में रेगुलर क्लासेस में आपको डेली वीडियो लेक्चर्स मिल जाते हैं और साथ में आपको डेली आपका एग्जाम होता है, पीडीएफ फाइल्स हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं हर एक टॉपिक के लिए, तो आप जुड़ के उनका ज़रूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चंस के साथ साथ ऑप्शंस भी मैं बोलता चाहूँगा, तो अपने आंसर्स खुद देने की कोशिश ज़रूर करना। तो ये आपकी तैयारी को और भी बेहतर करने का एक बढ़िया तरीका होता है कि आप ये क्वेश्चन पेपर्स के आंसर खुद दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है। तो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन आप सभी के लिए नहीं है, सिर्फ आंध्र प्रदेश वालों के लिए। बाकियों को क्या करना है, बाकियों को देखना है कि उनका जो सर्कल है वो कब बना, उसके हिसाब से वो उनको क्वेश्चन कर लेना है। जैसे यहाँ पे आंध्र प्रदेश सर्कल का क्वेश्चन पेपर है, Andhra Pradesh circle was formed on, तो कब ये बना आंध्र प्रदेश सर्कल, तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ दो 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 हज़ार सत्रह, ठीक है, सेकेंड फरवरी टू थाउजेंड सेवनटीन को ये बना है। तो आपको अपने सर्कल क्या करना है, ठीक है, आंध्र प्रदेश वाला मत करके चले जाना सभी, जम्मू कश्मीर वाले जम्मू कश्मीर का, एचपी वाले एचपी का, पंजाब वाले पंजाब का, यानी कि जो भी आपका सर्कल है वही आपको करके जाना है। अगला क्वेश्चन है, और बाकी जितने भी क्वेश्चंस आते जाएंगे ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which post office functions for five hours, कौन सा डाकघर पाँच घंटे काम करता है। यानी कि क्या पूछा गया कि मैक्सिमम जो आवर्स होते हैं किसी भी डाकघर के वो पाँच घंटे होते हैं, वो कौन सा डाकघर होगा। ब्रांच पोस्ट ऑफिस है, सब पोस्ट ऑफिस है, हेड पोस्ट ऑफिस है, नाइट पोस्ट ऑफिस है। तो हिंदी वाले इस साइड ज़रूर देखते चले जाएं, ठीक है, उनको अगर इंग्लिश नहीं समझ आती है तो हिंदी में भी, क्योंकि अभी देखो जितने भी आपके सर्कल हैं उसमें आपको हिंदी तो मिलने से रही, ठीक है, इंग्लिश भी अभी मिल जाएगी लेकिन इतने अच्छे से वो नहीं मिल पाती है। तो ज़रूर आपको ये पीडीएफ फाइल्स ले लेनी चाहिए, क्योंकि हमने इनको दोबारा से रीटाइप किया हुआ है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको ये साथ साथ में मिलते जाएंगे, तो आपको समझने में और भी आसानी हो जाती है। तो कौन सा डाकघर है जो पाँच घंटों तक काम करता है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ब्रांच पोस्ट ऑफिस, जो शाखा डाकघर होते हैं वही पाँच घंटे के लिए काम करते हैं। और मिनिमम वर्किंग आवर्स कितने होते हैं, चार घंटे, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं।
अगला है आपके पास branch office business hours are fixed by, शाखा डाकघर के कामकाज के समय को किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? सब डिविजनल हेड कौन होता है आपका? इंस्पेक्टर post या फिर assistant superintendent of post, divisional head post master या फिर सब पोस्ट मास्टर। तो शाखा डाकघर के कामकाज के घंटों को उपमंडल प्रमुख यानी कि इंस्पेक्टर post या फिर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ post के द्वारा तय किया जाता है। वही निर्धारित करेंगे कि चार घंटे खुलेंगे या पाँच घंटे, क्योंकि मिनिमम और मैक्सिमम वर्किंग आवर्स कितने हैं? चार और पाँच घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, which stamps can not be used for payment of postage. डाक प्रभार के भुगतान के लिए कौन से टिकटों का उपयोग नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन है फ्लैटली स्टैम्प्स। अब फ्लैटली वाली कौन सी होती हैं जो आप बनवाते हैं, ठीक है, अपने लिए। रेवेन्यू स्टैम्प जो राजस्व टिकटें होती हैं, कमेमोरेटिव स्टैम्प्स क्या होती हैं, स्मारक टिकटें। उसके बाद है डेफिनेटिव स्टैम्प्स। अब यहाँ पे देखिए जो कॉमनली यूज़ होती हैं वो कौन सी होती हैं, डेफिनेटिव स्टैम्प्स, इनका यूज़ तो किया ही जाता है। अब जो कमेमोरेटिव स्टैम्प्स होती हैं जो किसी की याद में बनवाई जाती हैं, ठीक है, किसी की याद में बनवाई नहीं जाती, बनाई जाती हैं, तो उनको भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, उनकी भी वैल्यू होती है। उसके बाद जो फ्लैटली स्टैम्प्स होती हैं, फ्लैटली टिकट होते हैं, उनका यूज़ भी आप कर सकते हैं। लेकिन जो राजस्व टिकट होते हैं, रेवेन्यू स्टैम्प्स होते हैं, इनका यूज़ आप नहीं कर सकते हैं डाक प्रभार के भुगतान के लिए। तो यहाँ पे आपकी ऑप्शन कौन सी सही हो जाएगी, बी। और दूसरा यहाँ पे जो राजस्व टिकट होते हैं इनको इशू कौन करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है। पोस्ट ऑफिस में इनको सिर्फ बेचने का काम किया जाता है और बाकी सभी को जो भी आपके फ्लैटली हैं, कमेमोरेटिव हैं या डेफिनेटिव स्टैम्प्स हैं, इनको पोस्ट ऑफिस के द्वारा ही इशू किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, coin, bullion, precious stones, jewellery articles of gold और सिल्वर एंड करेंसी और bank notes can be sent by. सिक्का है, बुलियन, कीमती पत्थर, आभूषण, सोने या चांदी के लेख और मुद्रा या बैंक नोट कैसे भेजे जा सकते हैं? अगर आपने भेजनी है, इनमें से कोई भी चीज़ आपने भेजनी है तो उसको कैसे भेजा जाएगा? इंश्योर्ड post के जरिए, ऑर्डिनरी post के जरिए, रजिस्टर्ड post या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो उसको कैसे भेजा जाता है आपका? इंश्योर्ड post के जरिए। जब भी ऐसी चीज़ें भेजी जानी हो इनको सिर्फ इंश्योर्ड post के जरिए, बीमित डाक के जरिए ही भेजा जा सकता है। बाकी आप भेजते हैं तो इसमें आपका ही नुकसान हो सकता है, क्योंकि अभी वो चोरी हो जाए या कुछ हो जाए तो फिर आपको क्या मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, machine franked articles should not be posted in post office letter boxes and in mail vans, whether the statement is correct. Machine franked लेख जो होते हैं उनको पोस्ट ऑफिस से लेटर बॉक्स और मेल वैन के लेटर बॉक्स में पोस्ट नहीं करना चाहिए। क्या ये कथन सत्य है? बिल्कुल यहाँ पे नो बोला गया है, यस बोला गया है, मे बी करेक्ट हो सकता है, yes it in selected cities. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, बी। ठीक है, इनको यहाँ पे ये कथन बिल्कुल सही है, जो मशीन फ्रैंक्ड आर्टिकल्स होते हैं उनको लेटर बॉक्सेस में पोस्ट करने के लिए कभी नहीं डालना चाहिए। अगर आप डाल देते हैं तो उनको अनपेड माना जाता है, जिनके ऊपर कोई भी भुगतान नहीं किया हुआ है उस लेखों की तरह इसे माना जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपके, the sender of a postal article posted in India may have it withdrawn from the post और have its address altered provided the article is. Bharat में पोस्ट किए गए डाक लेख का प्रेषक इसे डाक से निकाल सकता है और इसके पते में परिवर्तन कर सकता है, लेकिन उस चीज़ के बारे में शर्त क्या है। अभी क्या है कि आपने कोई आर्टिकल को पोस्ट कर दिया, बाद में आपको याद आया कि हमें मुझे नहीं भेजना था, आप उसको अब डाक से निकालना चाहते हैं, या फिर आपको क्या है, आपको उसके ऊपर जो एड्रेस आपने लिखा हुआ है उसको आप चेंज करना चाहते हैं, उसको अल्टर, अल्टर करना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति में वो किया जा सकता है, ये आपको बोला गया है। लेकिन उसके लिए कुछ शर्त होती है कि कौन सी स्थितियों में किया जाएगा। सबसे पहले नोट डिलीवर्ड, कि उसका वितरण ना किया गया हो, अभी उसका अगर वितरण कर दिया तो क्या एड्रेस से वापस लेके थोड़ी चेंज करेंगे। दूसरा है नोट सीज्ड, उसे रोका नहीं गया होना चाहिए, ठीक है, जब्त नहीं किया होना चाहिए, कन्फिस्केट नहीं किया गया होना चाहिए, ऑल the above. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपके पास डी, ना ही उसको सीज किया गया हो, कन्फिस्केट भी नहीं किया गया होना चाहिए और ना ही वो वितरित किया गया होना चाहिए। ऐसी सभी स्थितियाँ अगर ठीक ठाक हैं तो उसको आपका एड्रेस से, एड्रेस उसका चेंज किया जा सकता है या फिर डाक से उसको निकाला भी जा सकता है। If the addressee fails to take delivery on presentation of the registered article, it can be kept in post office for a period of at the request of the sender. यदि पंजीकृत वस्तु की प्राप्ति पर प्राप्तकर्ता वितरण लेने में असफल रहता है, मान लीजिए आपने कोई पंजीकृत वस्तु थी, प्राप्तकर्ता को प्रस्तुत कर दी कि आपका ये आर्टिकल आया हुआ है, लेकिन वो उसको लेने से फेल हो जाता है, ठीक है, कोई भी कारण हो सकता है, तो ऐसी स्थिति में वो अनुरोध करता है, रिक्वेस्ट करता है डाकघर को कि उसका आर्टिकल जो है डाकघर में रोक के रखा जाए। तो ऐसी स्थिति में पोस्ट ऑफिस उस आर्टिकल को कितने समय तक रोक के रख सकता है, एक दिन, सात दिन, एक महीना या फिर तीन महीने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा अभी सात दिन तक रोका जा सकता है, ठीक है। ऐसा कोई भी रजिस्टर्ड आर्टिकल होगा जिसका प्राप्तकर्ता उसको पहले सात दिन तक नहीं ले, ले पाता है, उसको सातवें दिन के बाद आठवें दिन क्या किया जाता है, ऑफिस ऑफ पोस्टिंग को जहां से उसको पोस्ट किया गया था उसी डाकघर को वापस भेज दिया जाता है ताकि आपके सेंडर को उसे दे दिया जा सके। A parcel weighing above in weight will be delivered only at the post office window. कितने से अधिक वजन वाले पार्सल की डिलीवरी केवल डाक घर की खिड़की पर की जाएगी? ऑप्शंस है आपके पास 20 किलोग्राम, 10 किलोग्राम, 5 किलोग्राम या फिर 30 केजी। तो कितने किलोग्राम से अधिक होने पर कोई भी पार्सल जो है उसका वितरण सिर्फ पोस्ट ऑफिस विंडो पर ही किया जाएगा, 10 केजी से 10 किलोग्राम से अधिक होने पर। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास भी। अब इससे संबंधित एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है कि आपका एक पार्सल है वो कितने किलोग्राम से नीचे होने पर उसको सिर्फ वितरण के लिए एक ही बार इशू किया जाएगा। अगर 10 किलोग्राम से नीचे है कोई पार्सल तो उसको वितरण के लिए सिर्फ एक ही बार इशू किया जाता है। अगर पहली बार में वो वितरित नहीं हो पाता है तो उसको सेकंड टाइम इशू नहीं किया जाता है। अब उसका जो वितरण होगा वो डाकघर विंडो पर ही किया जाएगा। मतलब कि 10 किलोग्राम से नीचे है तो एक बार उसको इशू किया जाएगा डिलीवरी के लिए, और 10 किलोग्राम से ऊपर है तो एक भी बार उसको इशू नहीं किया जाएगा, उसका जो वितरण है वो सिर्फ डाकघर विंडो पर ही किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, the addressee of an article is not bound to pay the amount due on it to the post office if he does not want to take delivery of it. तो कोई भी लेख है उसका प्राप्तकर्ता उस पर डाकघर को दे राशि का भुगतान करने के लिए बाध्य नहीं होता है यदि वह इसकी डिलीवरी नहीं लेना चाहता है। मान लीजिए किसी ने क्या किया, किसी ने कोई लेटर भेजा और कैसे भेजा, आधे अधूरे भुगतान करके भेजा। अब जब उसका वितरण किया जाएगा तो चार्जेस जो भी आपके रह गए होंगे वो कौन देगा, एड्रेस ही देगा, प्राप्तकर्ता देगा। लेकिन अगर प्राप्तकर्ता उस लेख को नहीं लेना चाहता है तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाएगा, उसको जो भी चार्जेस बनते हैं वो नहीं देने हैं, ठीक है, ऑब्वियस है उस वो उस चीज़ के लिए बाध्य नहीं होगा कि उसके ऊपर जो चार्जेस हैं वो दे। तो ऐसी स्थिति में लेख पर डिलीवरी स्टाफ द्वारा क्या टिप्पणी की जाएगी, क्या लिखा जाएगा, डिलीवर्ड, रिफ्यूज्ड, अनक्लेम्ड या फिर डिसीज्ड। तो ऐसी स्थिति में उस आर्टिकल के ऊपर क्या लिखा जाता है, रिफ्यूज्ड, मना कर दिया गया, ठीक है, ये चीज़ लिखी जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, newspapers posted in letter boxes are not admissible to the reduced rate of postage for the registered newspaper, whether the statement is correct. अब यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है कि जब आप रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स को पोस्ट करते हैं तो उसमें जो डाक चार्जेस आपसे लिए जाते हैं, डाक शुल्क जो भी आपसे लिया जाएगा उसमें आपको कंसेशन मिलता है, उसमें आपको छूट मिलती है। लेकिन अगर आप उनको लेटर बॉक्सेस में पोस्ट करने के लिए डाल देते हैं तो वो जो छूट आपको मिलने वाली थी फिर वो नहीं मिलती अगर आपने उनको लेटर बॉक्स में डाल दिया है। तो क्या ये कथन सत्य है? Yes, no, can be, may be. तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? ए, ठीक है, बिल्कुल ये कथन सही है। अगर आपने उनको लेटर बॉक्स में डाल दिया है तो उनको कम दरों पे स्वीकार नहीं किया जाएगा, पूरे चार्जेस आपसे लिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है आपके पास, any person residing within the ordinary beat of the postman can have all letters and other postal articles regularly during business hours at the window of a post office free of charge. Name the service. कोई भी व्यक्ति जो डाकिए की साधारण गश्त के भीतर रहता है, यानी कि जहाँ पे डाकिया जाता है अपने आर्टिकल्स को वितरित करता है, वह अपने सभी पत्र और अन्य डाक लेखों को काम काज के घंटों के दौरान नियमित रूप से डाकघर खिड़की पर प्राप्त कर सकता है। और ये कैसे होता है? फ्री ऑफ चार्ज होता है, इसके लिए कोई भी डाक शुल्क एक्स्ट्रा नहीं लिया जाता है। उस सुविधा को क्या कहा जाता है? अब मान लीजिए मैं किसी डाकिए की ऑर्डिनरी बीट के भीतर रहता हूँ, ठीक है, जहाँ पे वो लेटर्स बांटने आता है, लेकिन मैं क्या बहुत ज़्यादा तेज़ बन रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि जो मेरे लेटर्स हैं वो मैं खुद जाके पोस्ट ऑफिस में कलेक्ट करूँ और इसके लिए मुझे कोई चार्जेस भी नहीं देने हैं, ठीक है, क्योंकि अभी यहाँ पे मेरा ही काम बढ़ रहा है, उसमें उनका क्या चाह रहा है, तो उसके लिए वो चार्जेस तो नहीं लेंगे। लेकिन उस सुविधा को क्या कहा जाता है कि मैं उन काम काज के घंटों के दौरान वहाँ पे जाकर अपने लेटर्स को ले सकता हूँ।
Window delivery, post rest and post box facility या फिर पोस्ट बैग फैसिलिटी। तो इसको क्या कहा जाता है? विंडो डिलीवरी कहा जाता है, ठीक है, विंडो डिलीवरी कहा जाता है। कोई भी इसके लिए चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि विंडो डिलीवरी के लिए क्या चार्जेस लिए जाते हैं, तो कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिए जाएंगे। यानी कि खुद कोई व्यक्ति जाकर अपना काम कर रहा है, ठीक है, जो काम किसी और का था, तो क्या वो आप उससे आप पैसे लेंगे? बिल्कुल नहीं लेंगे। क्यों लिए जाएंगे अगर वो अपना काम खुद कर रहा है तो। अगले आपके पास article addressed to deceased person needs to be treated as, मृत व्यक्ति को संबोधित लेखों को किस रूप में माना जाना चाहिए? अगर कोई भी लेख है किसी ऐसे व्यक्ति को भेज दिया गया है जिसकी मृत्यु हो चुकी है, तो उसको कैसे ट्रीट किया जाएगा, उसको क्या माना जाएगा? अनक्लेम्ड आर्टिकल माना जाएगा, रिफ्यूज्ड माना जाएगा, डोर लॉक्ड या फिर एड्रेसी नोट फाउंड। तो क्या माना जाएगा उसको? अनक्लेम्ड आर्टिकल माना जाएगा, लावारिस लेख की तरह उसको ट्रीट किया जाएगा। और जो भी आपके अनक्लेम्ड आर्टिकल्स होते हैं वो कैसे वितरित किए जाते हैं, कौन सी कंडीशंस उसके लिए होती हैं वितरण के लिए, वो सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और postman के एग्जाम में मोस्टली ये वाले क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। Whether noxious living creature is permissible for transmission by post, क्या डाक द्वारा हानिकारक जीवित प्राणी के प्रसारण की अनुमति है? तो ये तो बिल्कुल देखने से पता चल रहा है कि ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है, कोई भी आप हानिकारक जीवित प्राणी तो भेजेंगे नहीं। कुछ एक की अनुमति होती है जैसे लाइव बीज वगैरह, इंसेक्ट वगैरह, कुछ एक चीज़ों की होती है, लेकिन वो उसके लिए कंडीशंस होती हैं। लेकिन यहाँ पे कोई भी आप एक्सेट्रा, ठीक है, अन्य कोई भी हानिकारक जीवित प्राणी नहीं भेज सकते हैं, तो इसकी अनुमति नहीं है। तो फोर्टीन्थ की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास है, ठीक है, इसकी अनुमति नहीं है। अगला क्वेश्चन आपके पास, maximum permissible weight of an article that can be booked under speed post in India. Bharat में स्पीड पोस्ट के तहत बुक किए जा सकने वाले लेख का अधिकतम वजन कितना हो सकता है? मैक्सिमम वेट कितना हो सकता है किसी भी स्पीड पोस्ट आर्टिकल का? आप एज आर्टिकल भेज रहे हैं और कैसे उसको भेजना चाहते हैं, स्पीड पोस्ट लेख की तरह भेजना चाहते हैं, मैक्सिमम आप किस सीमा तक भेज सकते हैं, किस वजन सीमा तक भेजा जा सकता है? थर्टी फाइव के जी, थर्टी, फिफ्टीन या फिर ट्वेंटी। तो किस बीच समय वजन सीमा तक? थर्टी फाइव किलोग्राम तक आप भेज सकते हैं, पैंतीस के जी तक भेजा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what is the compensation payable in case of delay in delivery of speed post article. Speed post वस्तु की स्पुर्दगी में, डिलीवरी में देरी के मामले में देय मुआवजा क्या है? मान लीजिए आपने कोई स्पीड पोस्ट आर्टिकल भेजा है, अब क्योंकि स्पीड पोस्ट लेख जब भी भेजे जाते हैं तो उसके लिए समय जो है निर्धारित होता है कि अगर यहाँ से यहाँ तक जाएगा, एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक जाने वाला है, तो एक से तीन चार जितने भी दिन होंगे उतने समय के भीतर मेट्रो टू मेट्रो जाएगा, विद इन ऑल इंडिया में कितना समय लगेगा, तो उसके लिए जो समय होता है वो पहले से ही निर्धारित होता है। अगर उस निर्धारित समय के भीतर आपका लेख नहीं पहुंच पाता है तो ऐसी स्थिति में आपको मुआवजा दिया जाता है, कंपनसेशन दी जाती है। और कितनी दी जाती है वो आपको बतानी है। Speed post charges double the speed post charges, double the speed post charges और वन थाउजेंड।
which ever is less या फिर वन थाउजेंड रुपीज़। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा ए। अगर तो वो देरी से पहुंचा है तो स्पीड पोस्ट चार्जेस आपको मुआवजे के रूप में दिए जाएंगे, लेकिन अगर क्या होता है वो चोरी हो जाता है, गुम हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में आपको स्पीड पोस्ट शुल्क का दोगुना या फिर एक हज़ार रुपये, दोनों में से जो भी कम होगा वो दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, under business parcel e commerce players can avail of cash on delivery facility up to. Business parcel के तहत ई कॉमर्स ग्राहक कितने तक कैश ऑन डिलीवरी सुविधा का लाभ उठा सकते हैं? ठीक है, सीओडी जो होता है कितने आप मैक्सिमम रुपए तक भेज सकते हैं, पचास हज़ार, एक लाख, तीस हज़ार या फिर बीस हज़ार। तो पचास हज़ार रुपये तक भेजा जा सकता है, ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। In logistic post the term F T L refers to. Logistic post क्या होती है, जिसमें आप अपना पार्सल का सामान जो है, इसमें सामान कौन सा भेजा जाता है, पार्सल वाला, तो पार्सल का सामान आप भेज सकते हैं। और कैसे, इसमें दो आपकी टर्म्स आती हैं, यहाँ पे आपसे एक पूछी गई है F T L. F T L क्या होती है, ऑप्शन है आपके पास full truck load, free truck load, fantasy truck load या फिर फुल ट्रांसमिशन लोड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास होगा ये होगा A, full truck load. F T L की जो फुल फॉर्म होती है ये होती है फुल ट्रक लोड। एक आता है दूसरा L T L, less than a truck load. ये दोनों ही फुल फॉर्म्स इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास, what means any communication which is enclosed in an envelope and addressed. किसका अर्थ किसी भी ऐसे संचार से है जो एक लिफाफे में बंद होता है और जो किसी को भी संबोधित किया गया हो, उसको क्या कहा जाता है? किसकी डेफिनेशन है, लेटर की, इनलैंड लेटर कार्ड की, पोस्ट कार्ड की या फिर रिप्लाई पोस्ट कार्ड की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास से, पत्र की डेफिनेशन है। ठीक है, ये क्या होता है, एक संचार होता है जो किसी भी लिफाफे में बंद करके किसी व्यक्ति को संबोधित किया गया हो। अगला है आपके पास बड़ी सी maximum permissible weight under book packet. Book packet का अधिकतम वजन कितना हो सकता है, फाइव के जी, टू के जी, वन के जी या फिर ट्वेंटी फाइव के जी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा A, maximum weight of a book packet is five kilogram, पाँच किलोग्राम हो सकता है। लेकिन अगर इसका भाई पूछा गया होता है, इसका भाई कौन है, एक इंपॉर्टेंट वाला है वो बुक पैटर्न और सैम्पल पैकेट, तो उसका वजन टू के जी हो जाएगा। एक इसका और भाई है, बड़ा भाई, जिसको कहते हैं ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट, क्योंकि वो भी क्या है, पैकेट है, तो उसके लिए आपका सात के जी मैक्सिमम हो जाएगा। बाकी इसके जितने भी भाई हैं उनके सभी के लिए सेम रहेगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, the weight of an unregistered parcel should not exceed. अपंजीकृत पार्सल का अधिकतम वजन कितना हो सकता है, चार किलोग्राम, दो किलोग्राम, एक या फिर पाँच किलोग्राम। तो ट्वेंटी फर्स्ट का जो सही आंसर आ जाएगा आपके पास से, अपंजीकृत पार्सल है चार किलोग्राम तक ही भेजा जा सकता है, इससे आगे आपको भेजना है बीस के जी तक आप भेज सकते हैं, लेकिन रजिस्ट्रेशन आपको करवानी पड़ेगी चार किलोग्राम के बाद।
Any parcel found in letter box will be treated and charged as a letter box में पाए जाने वाले किसी भी पार्सल को क्या माना जाएगा और उस पर शुल्क कैसे लगाया जाएगा? Registered parcel, unregistered parcel, speed post parcel या फिर बिजनेस पार्सल। तो क्या माना जाएगा उसको? रजिस्टर्ड पार्सल माना जाता है, पंजीकृत पार्सल माना जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई इसको रजिस्टर्ड पार्सल तो मान लिया, अब रजिस्ट्रेशन के चार्जेस कौन देगा या रजिस्ट्रेशन इसकी करेगा कौन? तो जब भी आपका कोई पार्सल मिलता है लेटर बॉक्स में जिसको पोस्ट किया गया हो तो उसको रजिस्ट्रेशन पीए को सौंप दिया जाता है, रजिस्ट्रेशन पीए उसका पंजीकरण कर देता है। अब उसमें क्या हो जाता है, जो चार्जेस बनते हैं वो ड्यू चार्जेस हो जाते हैं, यानी कि वो किससे लिए जाएंगे, अब एड्रेसी से लिए जाएंगे। एड्रेसी उसको लेना नहीं चाहता है तो सेंडर वापस सेंडर को भेजा जाएगा वो पार्सल वापस, और फिर सेंडर वो देगा। लेकिन इसको क्या किया जाएगा, रजिस्टर्ड पार्सल की तरह ट्रीट किया जाएगा, रजिस्ट्रेशन इसकी की जाएगी और जो भी चार्जेस होंगे वो रजिस्टर्ड पार्सल की तरह आपसे लिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके पास है, registered newspaper needs to be published in large numbers at intervals of not more than. पंजीकृत समाचार पत्रों को अधिक से अधिक कितने समय के अंतराल पर बड़ी संख्या में प्रकाशित करना चाहिए? 2020 वाला ये फर्स्ट ही क्वेश्चन पेपर है भाई, जैसे जैसे क्वेश्चन पेपर करते जाओगे ना, 2021 वाले जैसे शुरू होंगे ना, आप सोचेंगे हम शायद 2020 वाले ही रिपीट कर रहे हैं, तो इतने मिलते जुलते क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये अच्छे से कर लेना। अभी तो आपके पास दो दो सालों के क्वेश्चन पेपर्स हैं, और क्या चाहिए भाई, इतना बड़ा सिलेबस नहीं है कि पचास पचास आपके बीस बीस सर्कल के क्वेश्चन पेपर्स हम कर लें, चालीस के कर लें, तो भाई कहाँ से पूछेंगे वो एक्सेट्रा यहीं से आने वाले हैं, अच्छे से कर लो अभी से, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बता दो, fifteen days, twenty eight days, seven days या फिर थर्टी वन डेज। तो कितने समय के अंतराल पर बड़ी संख्या में, थर्टी वन डेज के अंतराल पर बड़ी संख्या में प्रकाशित इनको करना चाहिए। अगले आपके पास is used for transmission within India only, ये सारी ऑप्शंस दे के बताओ किसका उपयोग केवल भारत के भीतर प्रसारण करने के लिए ही किया जाता है। लेटर है, एनवलप है, इनलैंड लेटर कार्ड है या फिर पार्सल है। तो इनलैंड लेटर कार्ड, अंतर्देशीय पत्र कार्ड का प्रयोग केवल भारत में प्रसारण करने के लिए ही किया जाता है। अभी जिन्होंने पीए की तैयारी की है उनको पता है इनको फॉरेन कंट्रीज़ में नहीं भेजा जाता है, दो तीन देशों को छोड़कर, ठीक है, वो आपके हैं, लेकिन उसके अलावा आप किसी देश को भेजते हैं तो इसको कैसे माना जाता है, आपके अनपेड लेटर की तरह माना जाता है और फिर उसी प्रकार से चार्जेस ले लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, post cards containing communication recorded by printing, cyclostyling और by any other mechanical process are classified as. Printing, printing है, साइक्लोस्टाइलिंग है या किसी अन्य यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा रिकॉर्ड किए गए संचार वाले पोस्ट कार्ड को किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है, उसको पोस्ट कार्ड कहा जाएगा, प्रिंटेड पोस्ट कार्ड कहा जाएगा, मेघदूत पोस्ट कार्ड कहा जाएगा या फिर रिप्लाई पोस्ट कार्ड कहा जाएगा। तो उसको प्रिंटेड पोस्ट कार्ड, मुद्रित पोस्ट कार्ड कहा जाता है, ठीक है। ऐसा पोस्ट कार्ड जिसके ऊपर जो कम्युनिकेशन है वो कैसे है, या तो प्रिंटिंग के द्वारा है, साइक्लोस्टाइलिंग या फिर किसी अन्य यांत्रिक प्रक्रिया के द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, उसको क्या कहा जाएगा, प्रिंटेड पोस्ट कार्ड कहा जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके पास, papers of any kind, periodicals and books impressed in, तो यहाँ पे हमें बताना है फिल इन दी ब्लैंक क्या आएगा। For the use of blind are allowed to be transmitted by post as blind literature packet. अंध साहित्य पैकेट में किसी भी प्रकार के पत्र पत्रिकाओं और किताबों को जो कि कौन सी भाषा में छपे होने चाहिए, कौन सी लिपि में छपे होने चाहिए, डाक द्वारा प्रेषित करने की अनुमति है। तो यहाँ पे ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट में कोई भी आप ऐसा पत्र भेज सकते हैं, किताब भेज सकते हैं जो कैसी होनी चाहिए, बुक पैकेट होनी चाहिए, ब्रेली, ब्रेल क्या होती है, एक लिपि होती है, प्रिंटेड बुक पैकेट या फिर पैटर्न और सैम्पल पैकेट होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, ब्रेल लिपि में छपे होने चाहिए, ठीक है। आपकी कोई भी बुक है, कोई भी पत्र है, कोई भी पत्रिका है, अगर वो ब्रेल लिपि में छपा हुआ है तो उसको आप ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के जरिए, अंध साहित्य पैकेट के जरिए भेज सकते हैं, क्योंकि ये लिपि होती है जिसको अंधे व्यक्ति महसूस करके पहचानते हैं कि ये क्या चीज़ है, तो इसमें इस तरह का होगा तो भेजा जा सकता है। अगला है आपके पास registration of an article is compulsory if the article is, एक लेख को पंजीकरण किया जाना चाहिए यदि लेख है तो कब उसका पंजीकरण अनिवार्य हो जाएगा। Parcel weighing more than four K G, चार किलोग्राम से अधिक वजन वाला कोई भी पार्सल है, इंश्योर्ड आर्टिकल है, वैल्यू पेबल आर्टिकल है या फिर इन सभी को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा, हमने थोड़ी देर पहले किया कि कितने किलोग्राम तक के पार्सल को आप अनरजिस्टर्ड पार्सल की तरह भेज सकते हैं, तो चार के जी हमने किया था। अभी यहाँ पे बोला गया चार के जी से अधिक वजन वाला पार्सल, तो इसकी रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगी, कंपलसरी हो जाएगी। अब उसके बाद कोई भी आप इंश्योर्ड आर्टिकल भेजते हैं तभी उसकी पंजीकरण जो है वो अनिवार्य हो जाता है, और वीपी आर्टिकल का भी पंजीकरण अनिवार्य है, तो इन सभी का करना अनिवार्य है, तो डी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, the compensation payable on international registered article booked in post office in India in case of loss, total theft और टोटल डैमेजेस। अंतर्राष्ट्रीय पंजीकृत लेख के चोरी होने, नुकसान या कुल क्षति के मामले में भारत के डाकघर में बुक किए गए लेख के लिए देय मुआवजा क्या है। देय मुआवजा क्या है मतलब कि क्या कंपनसेशन आपको मिलेगी। पहले हमने क्या किया था, पहले भी हमारे पास एक इस तरह का कंपनसेशन वाला क्वेश्चन आया, स्पीड पोस्ट वाला। तो स्पीड पोस्ट में हमने कर लिया कि अगर वो डिले पहुंचता है, ठीक है, देरी से पहुंचता है, तो स्पीड पोस्ट चार्जेस आपको कंपनसेशन के रूप में मिलेंगे, नहीं तो वन थाउजेंड या फिर स्पीड पोस्ट शुल्क का दोगुना, दोनों में से जो भी कम होगा वो आपको एज ए कंपनसेशन दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे कुछ अलग बात की गई है, बात की गई है अंतर्राष्ट्रीय पंजीकृत लेख की। अब आर्टिकल जो होते हैं, लेख होते हैं, उसमें पार्सल को इंक्लूड नहीं करना है, उसको अलग रखना है। तो इसमें आपके पैकेट वगैरह आ जाते हैं, ठीक है, अभी स्मॉल पैकेट आ जाएगा या ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट आ जाएगा, लेटर आ जाएगा, तो ये इस तरह के आ जाएंगे। अगर ये वाला क्या होता है, आपने भेजा, वो चोरी हो गया रास्ते में, नुकसान हो गया कुछ, या फिर वो उसमें पूरा नुकसान हो गया, क्षति हो गई है और भारत में उसको बुक किया गया, तो आपको कंपनसेशन कितनी मिलेगी, thirty S D R, twenty S D R, two thousand five hundred S D R या फिर one seventy S D R. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर जो हो जाएगा आपके पास है थर्टी एस डी आर आपको कंपनसेशन के रूप में दिए जाएंगे। एस डी आर की फुल फॉर्म पी ए वालों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी भी कर लेना। एस डी आर होती है स्पेशल ड्राइंग राइट, ठीक है, आपको कितने मिलेंगे, तीस एस डी आर। और यहीं पे अगर आपका क्या होता है, इंटरनेशनल पार्सल होता और रजिस्टर्ड पार्सल होता, तब कितने मिलने थे, four point five zero S D R पर के जी या फिर फोर्टी एस डी आर, ठीक है, इन दोनों में से आपको मिलने वाला था कोई भी। An article intended for insurance must be presented at the of the post office. आपने किसी भी आर्टिकल की इंश्योरेंस करनी है, बीमा करना है, तो उसको कहाँ पे प्रेजेंट किया जाना चाहिए, प्रस्तुत कहाँ पे आपको करना है, विंडो पे, ठीक है, डाकघर की विंडो के ऊपर, बीट थ्रू postman, आप उसको गश्त में दे सकते हैं डाकिए के पास, पोस्ट कार्ड या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो ऑप्शंस आपके इतनी खराब खराब दिए हैं ना यहाँ पे, तो इसका आंसर क्या होगा, विंडो, ठीक है, डाकघर की विंडो पर, डाकघर की खिड़की पर आपको उन्हें प्रस्तुत करना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपके पास, what is the maximum value for value payable articles, मूल्य देय लेखों को अधिकतम किस सीमा तक भेजा जा सकता है, ten thousand, five thousand, one thousand या फिर फिफ्टी थाउजेंड। अभी थोड़ी देर पहले क्वेश्चन आया था सीओडी आर्टिकल वाला, सीओडी को फिफ्टी थाउजेंड तक भेज सकते हैं, अभी आ गया वीपी वाला, तो वैल्यू पेबल को कितने तक भेज सकते हैं, पाँच हज़ार रुपये तक भेजा जा सकता है, और मनी ऑर्डर जो होता है उसको, उसको भी पाँच हज़ार तक भेजा जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके पास, is the main office of a group of post offices consisting of itself and a number of small offices called sub and branch offices which have been placed under its account jurisdiction. डाक घरों के समूह का मुख्य कार्यालय जिसमें यह स्वयं और कई छोटे कार्यालय भी शामिल हैं, जिन्हें उप या शाखा डाकघर कहा जाता है, जिन्हें इसके लेखाधिकार क्षेत्र में रखा गया हो, उसे क्या कहा जाएगा। यानी कि यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है, मान लीजिए डाकघरों का एक समूह है, ठीक है, उस समूह में आपके कौन कौन से शाखा डाकघर हैं और उप डाकघर भी हैं, और उसमें एक और डाकघर भी है जो उन सभी का क्या है, मुखिया है, उस डाकघर को क्या कहा जाएगा। और ये आपके जो शाखा डाकघर होंगे और उप डाकघर होंगे, उनको उस डाकघर के जो आपका मेन होगा उसके डाकघर के अधिकार क्षेत्र में, लेखाधिकार क्षेत्र में रखा गया है, तो उसको क्या कहा जाएगा, उनका सब पोस्ट ऑफिस कहा जाएगा, हेड ऑफिस कहा जाएगा, ब्रांच पोस्ट ऑफिस या फिर डिविजनल ऑफिस। तो उसको क्या कहा जाता है, हेड ऑफिस कहा जाता है, प्रधान डाकघर कहा जाता है। प्रधान डाकघर क्या होता है, डाकघरों के समूह का मुख्य कार्यालय होता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा। और ये साथ में जो भी आपके शाखा डाकघर या फिर उप डाकघर उसके क्षेत्र में आते हैं, ठीक है, उस समूह में आते हैं, वो उनको इसके लेखाधिकार क्षेत्र में रखा जाता है। अगला क्वेश्चन आपके पास है, sub office situated in a town और its suburbs where there is also a head office is termed as. नगर या उसके उपनगरों में स्थित एक उप डाकघर को क्या कहा जाएगा, जहां पर प्रधान डाकघर भी हो। सब पोस्ट ऑफिस कहा जाएगा, local post office, town sub office या फिर ब्रांच ऑफिस। तो क्या कहा जाता है उसको, उस नगर का टाउन सब ऑफिस कहा जाता है। मान लीजिए किसी नगर में वहाँ पे क्या स्थित है आपका सब ऑफिस और वहाँ पे आपका हेड ऑफिस भी है, तो उस जो आपके उप डाकघर को उस नगर का क्या कहा जाएगा, टाउन सब ऑफिस कहा जाएगा, नगर उप डाकघर कहा जाएगा।
अगले आपके पास is a post office of lower status than a sub office. तो ये अच्छे से मैंने करवाया था, मैंने तभी बोला था, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि आपके डाकघर की टोटल कितनी श्रेणियां हैं, तीन श्रेणियां हैं। अभी सबसे ऊपर क्या आता है, हेड ऑफिस आता है, उसके बाद आपका सब ऑफिस आता है, और सबसे नीचे वाले स्टेटस पे कौन आता है, अच्छे से हमने किया हुआ है, local post office, town sub office, branch office या फिर टाउन ब्रांच ऑफिस। तो क्या कहा जाता है इसको, शाखा डाकघर, ठीक है। ये क्या आ जाएगा आपके पास एच ओ, उसके बाद एस ओ, और सबसे निचले स्टेटस का क्या आता है, बी ओ। अब एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो बी ओ होता है इसका अकाउंट कार्यालय कौन सा होता है, अकाउंट ऑफिस। तो इसका एस ओ भी हो सकता है और एच ओ भी हो सकता है, और जो एस ओ होता है इसका अकाउंट ऑफिस सिर्फ एच ओ ही होगा। अगले आपके पास is a bag containing unregistered and registered articles of letter mail, जैसे लेटर्स हैं, पोस्ट कार्ड्स हैं, book and pattern packets and also unregistered parcel. एक थैला जिसमें आपके पत्र मेल के पंजीकृत और अपंजीकृत लेख हैं, जैसे पत्र, पोस्ट कार्ड, पुस्तक और पैटर्न पैकेट, और साथ में अपंजीकृत पार्सल भी है, तो उसको क्या कहा जाएगा, cash bag, registered packet bag, mail bag या फिर लेदर बैग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा सी, ठीक है। उसको क्या कहा जाएगा, डाक थैला कहा जाएगा, मेल बैग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, which bag contains cash bag, ordinary and VP registered letters and packets, insured envelopes, registered bundles, insured bundles, ordinary and VP articles and a registered list. किस बैग में कैश बैग, साधारण और वीपी पंजीकृत पत्र, पैकेट, बीमाकृत लिफाफे, पंजीकृत बंडल, बीमित बंडल, साधारण और वीपी लेख और एक पंजीकृत सूची भी साथ में होती है। तो ये सभी याद कर लेना, ठीक है। किसमें होते हैं, इंश्योर्ड बैग में, रजिस्टर्ड बैग में, कैश बैग में या फिर एल बैग में। तो किसमें होते हैं ये सभी, रजिस्टर्ड बैग में होते हैं, पंजीकृत बैग में होते हैं। थर्टी फाइव की सी ऑप्शन क्या आ जाएगी आपके पास, बी। अगला क्वेश्चन क्या है आपके पास, the term which means the arrangement of articles with the address side upwards and addresses turned in the same direction is called as। लेखों को इस तरह से व्यवस्थित करना कि उनके पते वाले भाग जो हैं वो ऊपर की ओर आ जाएं तथा सभी पते एक ही दिशा में आ जाएं, इस व्यवस्था को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है आपके पास फेसिंग, फेस, बीट या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसको क्या कहा जाता है, सम्मुखन कहा जाता है। लेखों को इस तरह से व्यवस्थित करना कि उनके पते वाले भाग क्या हैं, ऊपर की ओर आ जाएं और साथ में क्या हो जाए, सभी पते जो है एक ही दिशा में आ जाएं। मान लीजिए एक लेटर है, ठीक है, उसके बाद एक और लेटर रख दिया, उसके बाद एक और लेटर रख दिया, तो इन सभी का जो एड्रेस होगा प्राप्तकर्ता को वो इस साइड रहेगा, ठीक है। इस तरह से इनको अरेंज करना कि ये सारे पते कौन सी ऊपर वाली दिशा में आ जाएं और सभी की जो फिर ऑब्वियसली है कि जो एड्रेस है वो एक ही दिशा में आ जाएंगे। तो इसको क्या कहा जाता है, इस व्यवस्था को सम्मुखन कहा जाता है। और दूसरा है कि यहाँ पे फेस वर्ड भी बोला गया है, तो किसी भी आर्टिकल का फेस उस साइड को कहा जाता है, मुख जो होता है उस साइड को कहा जाता है जहाँ पे एड्रेसी का, प्राप्तकर्ता का एड्रेस लिखा होता है। ये चीज़ ध्यान रखना, प्राप्तकर्ता के एड्रेस वाली साइड को क्या कहा जाता है, किसी भी आर्टिकल का फेस कहा जाता है। और सेंडर का आप पीछे भी लिख सकते हैं, उसमें एड्रेस वाली साइड भी लिख सकते हैं, और कोई उसमें ज़्यादा नहीं है।
अगले आपके पास term which is used to denote the area within which the postman are required to perform their respective duties. किस शब्द का उपयोग उस क्षेत्र को निरूपित करने के लिए किया जाता है जिसके भीतर डाकिए को अपने संबंधित कर्तव्यों का पालन करने की आवश्यकता होती है? बीट कहा जाएगा, फेस, फेसिंग या फिर बीट मैप। तो क्या कहा जाता है उसे? उस डाकिए की गश्त कहा जाता है जिसके भीतर अपने जो भी कार्य होते हैं, वितरण का कार्य या जो भी डाक लाने का, बांटने का जो भी काम होगा उसके क्या आ जाएंगे, उसकी बीट में आ जाएंगे। और जिस डाकघर से वो जुड़ा हुआ है वो भी उसकी बीट में आता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है और ध्यान भी रखनी है आपको। Camp correspondence is intended for high officer zone. तो जो कैंप कोरस्पॉन्डेंस होता है यह किसके लिए होता है? सबसे पहले उच्च अधिकारियों के लिए, जो सरकारी उच्च अधिकारी होते हैं उनके लिए होता है। और कब होता है? कब जब वे क्या होते हैं, ऑफिशियल ड्यूटी पे होते हैं, टूर पे जाते हैं, tour along with private visit या फिर कैंप में होते हैं। तो वो जब भी टूर पे जाते हैं तब उनको क्या भेजा जाता है? कैंप कोरस्पॉन्डेंस भेजा जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है आपके पास? अगला यहाँ पे थर्टी नाइन क्वेश्चन है आपके पास। Letters are stamped detained late fees not paid and detained till the next dispatch. आपके कौन से पत्रों पर निरुद्ध विलंब शुल्क का भुगतान नहीं किया गया, ये वाली मोहर लगाई जाएगी और उनको अगले प्रेषण तक हिरासत में रखा जाता है। तो कौन से लेख होंगे जिन पर ये वाली detained late fee not paid वाली स्टैंप लगाई जाएगी? Late, too late letters, faced या फिर कोरस्पॉन्डेंस। तो जो अति विलंबित पत्र होते हैं, टू लेट लेटर्स होते हैं, उनके ऊपर ये वाली स्टैंप लगाई जाती है और इनको अगले प्रेषण तक रोक के रखा जाता है। ये ध्यान रखना, मैंने क्या बोला, अगले प्रेषण तक, अगले डिस्पैच तक ही रखा जाएगा। अगला दिन की यहाँ पे बात नहीं की है। अगला दिन अभी क्या होता है, अब, अब कुछ जो छोटे डाकघर होते हैं जहाँ पे सिर्फ डिस्पैच क्या होता है, सिर्फ एक बार होता है। अब कुछ ऐसे भी डाकघर होते हैं जिसमें डिस्पैच दो बार भी होता है, तीन बार भी होता है। अब जहाँ पे मान लीजिए क्या हो गया, पहले डिस्पैच में आपका आर्टिकल जो है वो लेट लेटर हो गया, आप उसको निर्धारित समय के भीतर पहुंचा नहीं पाए पोस्ट ऑफिस में, तो उसको नेक्स्ट डिस्पैच के दिन, ठीक है, नेक्स्ट डिस्पैच अगर उसी दिन हो रहा है तो उसी दिन उसको पोस्ट कर दिया जाएगा। और छोटे डाकघरों में तो चलिए अगले दिन ही होता है, अगला प्रेषण जो भी होगा, लेकिन बड़े डाकघरों में डेली में आपके एक दो तीन भी हो सकते हैं, तो उसमें आपके अगले प्रेषण तक ही उसको रोके रखा जाएगा और अगले प्रेषण के साथ उन आर्टिकल्स के साथ उसको भी भेज दिया जाएगा। उसको कहते हैं अति विलंबित पत्र कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, the letters are presented at the window of a post office after the prescribed hours of closing the mail but within the interval allowed for posting of letter with additional fees, name it. डाक को बंद करने के निर्धारित घंटों के बाद लेकिन अतिरिक्त शुल्क के साथ पत्र पोस्ट करने के लिए अनुमत अंतराल के भीतर जो पत्र डाकघर की खिड़की पर प्रस्तुत किए जाते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा ये अधूरा है। अधूरा क्या है मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है।
मान लीजिए क्या है कि आपके पोस्ट ऑफिस में डाक को बंद करने का समय कितना है, एक। आप अपने पोस्ट ऑफिस की एग्जांपल यहाँ पे ले लीजिए। मान लीजिए एक बजे तक आपके डाकघर में क्या होते हैं, लेटर्स को बंद करने का, इसमें आपको पोस्ट करने का या बुक करने का समय है। लेकिन कोई व्यक्ति आता है वो लेट हो जाता है, एक बजे के बाद आता है और दो बजे से पहले आता है। अब यहाँ पे क्या होता है, डाकघरों में एक आपकी जो बुकिंग का समय होता है उसके बाद भी एक निर्धारित समय होता है कि आप उस समय के भीतर अगर आते हैं और लेट फीस आपको देनी होती है और साथ में जो भी चार्जेस होते हैं उन सारे चार्जेस का आप भुगतान कर देते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, लेट लेटर्स। लेट लेटर्स में आपकी क्या हो जाती है, जो भी पोस्टेज चार्जेस होते हैं वो भी आपने दे दिए, साथ में जो लेट फीस बनी वो भी आपने दे दी, दोनों चार्जेस आपने दे दिए, तो उनको लेट लेटर्स कहा जाता है, विलंबित पत्र कहा जाता है। और जो विलंबित पत्र होते हैं उनको उन्हीं आर्टिकल्स के साथ पोस्ट कर दिया जाता है, उनको डाकघर में डिटेन नहीं किया जाता, रोका नहीं जाता है। लेकिन ये मान लीजिए एक और दो बजे के बीच में वही समय है कि आप इसमें अपने आर्टिकल्स को लेट फीस के साथ और जो भी चार्जेस बनते हैं वो देखिए आप इसको पोस्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आप क्या करते हैं, एक और दो के बीच में आते हैं और ना ही आप लेट फीस दे रहे हैं या फिर आप चार्जेस पूरे नहीं दे रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में ये वाला जो आपका थर्टी नाइन वाला क्वेश्चन हमने ऊपर किया ये वाला हो जाएगा, उनको क्या कहा जाएगा, डिटेन्ड, उनके ऊपर ये वाली स्टैंप लगा दी जाएगी, detained late fee not paid, और फिर अगले प्रेषण तक उनको क्या किया जाएगा, रोका जाएगा। यहाँ पे क्या बोला है, यहाँ पे बोला गया उसमें आप जो भी एडिशनल फीस है, ठीक है, लेटर विद एडिशनल फीस, वो उसके अतिरिक्त जो भी शुल्क है यानी कि लेट फीस और जो भी चार्जेस बनते हैं वो दे रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में इसको क्या कहा जाएगा, टू लेट लेटर कहा जाएगा, ठीक है। टू लेटर कब हो जाना था, अगर विदाउट एडिशनल फीस हो जाता, अगर बिना विलंब शुल्क या बिना चार्जेस के हो जाता तो टू लेट लेटर्स हो जाना था, लेकिन यहाँ पे एडिशनल फीस दे रहा है तो लेट लेटर्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास है, postman who asks for और receive a commission on present on paying a money order is liable for. तो यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है कि कोई डाकिया है मेरे जैसा, ठीक है, जिसके पास पैसे नहीं है ज़्यादा, वो मनी ऑर्डर का भुगतान करने के लिए जाता है और कमीशन मांग लेता है, ठीक है। कमीशन मतलब अभी मनी ऑर्डर के ऊपर भी लेते हैं पोस्ट ऑफिस वाले, लेकिन वो क्या है, वो आपके सेंडर से लिया जाता है, जो रिमीटर होता है उससे लिया जाता है। लेकिन जब भुगतान करना होता है तब थोड़ी कमीशन लिया जाता है, तब नहीं लिया जाता है। लेकिन अब मेरे जैसा था भाई, उसने मांग लिया, अब क्या होगा, क्या किया जाएगा, उसको पनिशमेंट मिलेगी, removal from service, dismissal from service या फिर अरेस्ट बाय पुलिस। तो इतना बड़ा तो नहीं है कि पुलिस अरेस्ट कर ली, उसको सेवा से हटा दिया जाएगा, रिमूवल फ्रॉम सर्विस हो जाएगा, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, can be assigned with payment of money orders, verification of money orders paid by other postman staff and inquiry of minor complaints. निम्न में से किसे मनी ऑर्डर के भुगतान, अन्य डाकिया कर्मचारियों द्वारा भुगतान किए गए मनी ऑर्डर के सत्यापन और छोटी शिकायतों की जांच करने का काम सौंपा जा सकता है, ठीक है। किसे ये काम सौंपा जा सकता है, हेड पोस्टमैन, प्रधान डाकिए को, village postman, branch postmaster, sub account PA. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास से, प्रधान पोस्टमैन जो होता है, ठीक है, प्रधान डाकिया जो होता है, उसको ये वाला काम सौंपा जा सकता है।
अगला है आपके पास should know the tariff of inland postage, commission on money orders, the charges for insurance and registration of articles while on beat. किसे अपनी गश्त में होने पर अंतर्देशीय डाक शुल्क, मनी ऑर्डर पर कितना कमीशन लगेगा, बीमा शुल्क कितना लिया जाता है, पंजीकरण शुल्क क्या लगेगा, इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। तो जब भी कोई गश्त में जाता है, अभी गश्त में कौन जाएगा, पोस्ट मास्टर नहीं जाएगा तो ये वाली ऑप्शन नहीं होगी, सब पोस्ट मास्टर भी नहीं जाएगा ये भी गलत हो जाएगी, ब्रांच पोस्ट मास्टर भी नहीं जाता है, वो भी भाई सब कुर्सी पे बैठते हैं अंदर, तो कौन जाता है, मेरे जैसा जो डाकिया होता है, ठीक है, वही जाता है, पोस्टमैन ही जाता है अपनी गश्त में, तो उसको ये सारा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, कि इनलैंड पोस्ट के ऊपर क्या चार्जेस लगते हैं, मनी ऑर्डर के ऊपर क्या कमीशन लिया जाता है, इंश्योरेंस के लिए क्या चार्जेस हैं, रजिस्ट्रेशन के लिए क्या चार्जेस हैं, तो उसको ये सारा नॉलेज होना चाहिए। अगला है आपके पास amount for which single money order may be issued should not exceed, वह राशि जिसके लिए एकल मनी ऑर्डर जारी किया जा सकता है कितने से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो अगर अपने ध्यान से वीडियो देखिए, मैंने पहले ही आंसर बता दिया था मनी ऑर्डर कितना मैक्सिमम आप जारी कर सकते हैं, सिंगल मनी ऑर्डर पाँच हज़ार, दस हज़ार, पचास या फिर सौ रुपये। तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, पाँच हज़ार रुपये तक आप कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, if an article is delivered by a postman to an illiterate addressee. अब ये क्या चीज़ होती है, इलिटरेट अनपढ़ जो होता है, ठीक है, मेरे जैसा जो अनपढ़ व्यक्ति है, अगर उसको देना है आपने कोई भी पोस्टमैन आर्टिकल वितरित करना है तो कैसे करना है, it needs to be witnessed and attested by the, अगर तो वो क्या है, अगर तो ऑर्डिनरी है तब तो चलिए कोई बात नहीं, अब रजिस्टर्ड अगर आर्टिकल वितरित करना हो किसी भी अनपढ़ व्यक्ति को तो कैसे किया जाएगा, postman, nearby resident, post office official या फिर विलेज एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपकी यहाँ पे विटनेस डाली जाएगी, अटेस्ट किया जाएगा, जो भी अटेस्ट विटनेस तो है आपकी कोई रेजिडेंट ही डालेगा, लेकिन जो अटेस्टेड उसके किया जाएगा, ठीक है, वो किसके द्वारा किया जाएगा, पोस्टमैन के द्वारा। अब क्या चीज़ होती है यहाँ पे समझने वाली, एक आती है आपकी पर्दानशीन वुमेन जो घूंघट में रहने वाली औरतें होती हैं, दूसरा आता है अनपढ़ व्यक्ति जो मेरे जैसा है। अभी दोनों में फ़र्क क्या है, अभी डाकिया जो है वो अनपढ़ व्यक्ति को देख सकता है, क्योंकि अनपढ़ व्यक्ति ने थोड़ी घूंघट ओढ़ा होगा, वो उसको तो देख सकता है ना कि ये वाले व्यक्ति का लेटर है, इसका नाम ये है। अभी डाकिए को इतना नॉलेज तो होता है कि इस व्यक्ति का क्या नाम है या कहाँ से है, या वो किसी से पूछ भी सकता है। अब क्या होता है, अगर वो व्यक्ति को देख सकता है तो उसको किसी अन्य व्यक्ति से विटनेस या अटेस्टेड करवाने की ज़रूरत नहीं होती है, तो वो खुद उस चीज़ को विटनेस, उसकी विटनेस डालता है और अटेस्ट भी करता है। लेकिन अगर पर्दानशीन वुमेन हो, अब डाकिए को क्या पता कि घूंघट में पीछे कौन है, ठीक है, घूंघट के पीछे कौन है, अब कौन सी वुमेन है वो, ठीक है, जिसके लिए एड्रेस भेजा वो ही है, लेकिन जो उसके साथ रहने वाले होते हैं, ठीक है, उसके गाँववासी होते हैं, मोस्टली उनको नॉलेज होता है उस चीज़ के बारे में, क्योंकि वे वहाँ पे बहुत समय से रह रहे होते हैं। तो ऐसी स्थिति में उस जो महिला का आर्टिकल होगा, आप जिसका कोई एजेंट नहीं है, तो उसको क्या किया जाता है, उसको किसी विटनेस से अटेस्टेड करवाए जाते हैं उसके सिग्नेचर। अभी यहाँ पे वो घूंघट वाली महिला, इसका मतलब ये नहीं कि वो अनपढ़ हो जाएगी, वो साइन वगैरह कर सकती है, तो उसके जो भी साइन होंगे उसको अटेस्टेड करेगा एक विटनेस।
और जो आर्टिकल होगा वो वितरित किसे किया जाएगा, उस विटनेस को किया जाएगा, पर्दानशीन वुमेन के मामले है। लेकिन जब आपका अनपढ़ व्यक्ति है तब क्या हो जाएगा, तब डाकिया तो उसको देख सकता है, तो उसको वही प्रमाणित करेगा, तो ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगला है आपके पास आरएमएस और sorting office insurance seal must always remain in the possession of the who will be held responsible for its safe custody. RMS या छंटाई कार्यालय में बीमा मोहर हमेशा किसके कब्जे में रहनी चाहिए भाई, किसकी अभिरक्षा में रहती है, जिससे इसकी सुरक्षित अभिरक्षा के लिए जिम्मेदार ठहराया जाएगा। Head sorting assistant, sub record officer, head record officer या फिर सॉर्टिंग असिस्टेंट। तो आरएमएस और छंटाई कार्यालय में जो आपकी इंश्योरेंस सील होती है वो हमेशा प्रधान छंटाई सहायक की अभिरक्षा में रहती है, जो इसकी सुरक्षित अभिरक्षा के लिए जिम्मेदार होता है। तो 46 की जो सही ऑप्शन आ जाएगी आपके पास ए। अगला क्वेश्चन है आपके पास, each set of section is supplied with a which with a lock and a key bearing the designation of the section and the number of the set to which it belongs painted on it. अनुभाग के प्रत्येक सेट को ताला और चाबी के साथ किस चीज़ की आपूर्ति की जाती है जिसमें अनुभाग का पद नाम लिखा होता है और उस सेट की संख्या चित्रित होती है, पेंट की गई होती है जिससे यह जुड़ा हुआ हो। तो क्या कहते हैं उसको, बीट, गश्त, पोर्टफोलियो, वुडन बॉक्स या फिर स्टेशनरी आइटम। तो क्या होता है, ये पोर्टफोलियो होता है, ठीक है। कौन कौन से कंटेंट इसमें रखे जाते हैं, क्या क्या सामग्री इसमें रहती है, ठीक है, कैसे कैसे इसको कौन अभिरक्षा में रखेगा, ताले कितने लगे होते हैं, कौन किसके पास चाबियाँ रहती हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेना। अगला है, who will supply the stationery rate list for supply of stationery items to the set and section of a mail office. डाक कार्यालय के सेट या अनुभाग को स्टेशनरी मदों की आपूर्ति हेतु स्टेशनरी दर सूची जो है किसके द्वारा उसकी आपूर्ति की जाती है, sub divisional inspector, head sorting assistant, superintendent या फिर हेड रिकॉर्ड ऑफिसर। तो 48 की जो सी ऑप्शन आ जाएगी आपके पास सी, ठीक है, सुपरिटेंडेंट के द्वारा, अधीक्षक के द्वारा की जाती है, ठीक है। जो स्टेशनरी रेट लिस्ट होती है किसके द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है, सुपरिटेंडेंट के द्वारा प्रोवाइड करवाई जाती है। Who will prepare daily report M S eighty three. अभी postman वाले जो है यहाँ पे तो चलिए नहीं आया, लेकिन फॉर्म नंबर जो है वो अच्छे से कर लेना भाई, बार बार पूछे जाते हैं। दूसरा क्लोज नंबर, ये दोनों आपके कई बार आपके दस दस मार्क्स के भी पूछे जाते हैं भाई, दोनों मिला के, तो अच्छे से कर लेना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो कौन तैयार करता है आपकी डेली रिपोर्ट, तो ऑप्शन है यहाँ पे आपके पास head sorting assistant, head sub record officer, head record officer या फिर रिकॉर्ड ऑफिसर। तो आपकी जो दैनिक रिपोर्ट होती है इसको हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट के द्वारा तैयार किया जाता है, ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अब इसको किसे प्रस्तुत किया जाता है, सुपरिटेंडेंट को प्रस्तुत किया जाता है, लेकिन प्रधान छंटाई सहायक जी स्वयं नहीं जाते हैं, वो किसको देते हैं, रिकॉर्ड अधिकारी को, और रिकॉर्ड अधिकारी जी आगे देते हैं सुपरिटेंडेंट को।
अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है डिपार्टमेंट का। दी यहाँ पे हमें बताना है फिल में, फिल इन दी ब्लैंक में क्या आएगा। Of a section shows the stations and that of mail office the hours at which mails are received and dispatched. तो अनुभाग की कौन सी चीज़ स्टेशन और डाक कार्यालय के उन सम, उस समय को दर्शाती है जिसमें डाक प्राप्त और प्रेषित होती है, उसको क्या कहा जाता है? Sorting list, daily report, due mail list या फिर मेल एब्स्ट्रैक्ट। तो इसको क्या कहा जाता है? ड्यू मेल लिस्ट कहा जाता है, ठीक है। कौन से समय में डाक का आगमन होगा, प्रेषण होगा, इस चीज़ के बारे में ड्यू मेल लिस्ट में होता है। तो ये थे डिपार्टमेंट के क्वेश्चन। कोई भी क्वेश्चन भाई ऐसा नहीं था जो पढ़ाए हुए में से नहीं आया हुआ था। आपने क्लासेस ले रखी हैं, आपको सारे क्वेश्चन आते होने चाहिए और बाकियों को भी आते होने चाहिए भाई। अगर अच्छे से आपकी तैयारी हो गई है तो ये सभी क्वेश्चन आपको बिल्कुल अच्छे से आते होने चाहिए। तो ये इसमें कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो टफ पूछा गया है, आउट ऑफ सिलेबस है, बिल्कुल बढ़िया क्वेश्चन पूछे गए हैं। अभी देखते हैं हम क्या है आपके पास यहाँ पे GK. Refers to every living thing including plants, bacteria, animals and humans. पौधों, बैक्टीरिया, जानवरों और मनुष्यों सहित हर जीवित चीज़ को संदर्भित करता है। बायोडाइवर्सिटी, उसके बाद है मोनोकल्चर, बायोलॉजिकल यूनिफॉर्मिटी या फिर जेनेटिक यूनिफॉर्मिटी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? जैव विविधता, ये ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। आगे आपके पास Indo Gangetic plain is known for civilization of Sindhu Ganga का मैदान किसकी सभ्यता के लिए जाना जाता है? इंडस वैली, माया, उसके बाद इजिप्टियन, उसके बाद आपके चाइनीज। तो किस सभ्यता के लिए? सिंधु घाटी इंडस वैली सभ्यता के लिए जाना जाता है। Is the biggest coffee producing country in the world. विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश कौन सा है? इंडिया है, ब्राज़ील है, कनाडा या फिर वियतनाम है। तो कौन है? ब्राज़ील है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा बी। अगला है आपके पास which is the biggest dam of Andhra Pradesh. भाई आंध्र प्रदेश वाले देख लो, दो क्वेश्चन आपके यहाँ आपके ही राज्य से पूछे गए हैं, तो बाकी वाले भी जो सर्कल्स वाले हैं देख रहे हैं वो कर लेना अच्छे से। अपने राज्य का गठन कब हुआ, राज्य का पशु कौन सा है, पक्षी कौन सा है और मिठाई कौन सी है, भाई होगी तो भेज भी देना, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 54 का डी, ठीक है, नागार्जुन सागर डैम, ठीक है, दाम नहीं है डैम है। अगले आपके पास which was the first Indian sound film, Bharat की पहली बोलती फिल्म या फिर ध्वनि फिल्म आप कह सकते हैं, कौन सी थी? कालिदास, आलम आरा, उसके बाद है फरहादी या फिर शोले। भाई शोले तो नहीं है, ये तो अभी हमारे ज़माने की है, तो ये कौन सी हो जाएगी इस क्वेश्चन का सही आंसर? आलम आरा, ठीक है, बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। अगले आपके पास was the first Indian and a non white to become a member of British Parliament. British संसद के सदस्य बनने वाले पहले भारतीय और गैर गोरे कौन थे? दादा भाई नौरोजी, ठीक है, उसके बाद मोहम्मद अली जिन्ना, चित्तरंजन दास, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो दादा भाई नौरोजी थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपके पास आ जाएगा ए। अगला है who was the first Indian and a non white to become a member of British Parliament. British संसद के सदस्य बनने वाले भारतीय और पहले गैर गोरे कौन थे? ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, मोहम्मद अली जिन्ना, चित्तरंजन दास या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? दादा भाई नौरोजी। तो इसका मतलब मैंने पिछले का आंसर गलत बता दिया, तो 56 का भी यही आएगा भाई। ये तो क्या हो गया आपके, ये दोनों ही क्वेश्चन आपके सेम हो गए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है आपके पास?
Who is known as the mother of the Indian revolution, किसे भारतीय क्रांति की जननी के रूप में जाना जाता है? भाई ये क्वेश्चन कुछ अलग होंगे जीके के, वो इसलिए क्योंकि वहाँ पे क्या पूछे जाते हैं, कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं करंट जीके के होते हैं, तो हमें उनको करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए अलग थोड़े बहुत क्वेश्चन ऐड किए होंगे, एडजस्ट कर लेना जीके में। तो किसको आपकी भारतीय क्रांति की जननी के रूप में जाना जाता है? रानी लक्ष्मीबाई, एनी बेसेंट, भीखाजी रुस्तम कामा या फिर सरोजिनी नायडू। तो भीखाजी रुस्तम कामा को सी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी। World post day celebrated on, विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? Tenth of October, ninth October, ninth September या फिर ट्वेल्थ अक्टूबर को। तो कब मनाया जाता है? बी ऑप्शन आपकी सही हो जाएगी, नौ अक्टूबर को मनाया जाता है। और लास्ट ही क्वेश्चन आज की वीडियो का, who is the author of the book freedom behind bar bars, ठीक है, फ्रीडम बिहाइंड बार के लेखक को, जो लेखक है वो कौन सा है? किरण बेदी, जवाहरलाल नेहरू, उसके बाद है शेख अब्दुल्ला या फिर नेल्सन मंडेला। तो कौन है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आएगा आपके पास है किरण बेदी। तो ये था आंध्र प्रदेश सर्कल का क्वेश्चन पेपर। बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपको सभी आते होने चाहिए, अच्छे से तैयारी आपको करनी है। आप हमारे साथ क्लासेस में जुड़ सकते हैं, ऐसी तैयारी करवा देंगे कि आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो नहीं आता होगा। और इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की पीडीएफ फाइल्स भी आपको वहीं पर उपलब्ध करवा दी जाएंगी। तो आप जुड़ के ज़रूर क्लासेस का फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि हम डेली एग्जाम भी आपके लेते हैं, डेली वीडियो लेक्चर्स भी आपको देते हैं, पीडीएफ फाइल्स भी आपको हर एक टॉपिक के लिए मिल जाती है। क्योंकि मोस्टली मैंने क्या चीज़ देखी है, मोस्टली ये देखा है कि आपके बहुत सारे जो होते हैं वो क्या करते हैं, नोट्स बनाने में टाइम वेस्ट करते हैं, जो सबसे ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग वाला काम है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा टाइम आपका लगता है। और आपके पास अगर पीडीएफ फाइल्स हैं, भाई एक पूरी पीडीएफ हम आपको देते हैं, जैसे साठ सत्तर पेजेस की पीओ गाइड बन की, तो आप उसके प्रिंट निकलवा के बुक बनवा लो, ठीक है। थोड़ा अब खर्चा तो होता है, इतना भी नहीं कि आप नहीं उठा सकते हैं, थोड़ा बहुत खर्चा करके एक बार बनवा लो, कितना ज़्यादा आपका टाइम बच जाता है। तो वो टाइम जो है आप पढ़ाई में लगा सकते हैं, याद करने में लगा सकते हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करना है तो आपको हमारे साथ जुड़ ले जाना है, ठीक है। पीडीएफ फाइल्स हम दे देंगे, प्रिंट आउट निकलवा के आप बुक बनवा के पढ़ सकते हैं आराम से। और बाकी इन सभी क्वेश्चन पेपर्स की भी साथ में देंगे तो आपको और भी ज़्यादा इसमें आसानी हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू.